जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली ये काफ़ी सारे बच्चों के क्वेश्चन आते हैं कि सर SSC GD में जितनी भी जॉब होती है इनकी salary के बारे में एक बार हमको वीडियो बना दीजिए। तो आज का ये वीडियो पूरा का पूरा आपकी salary डिटेल पे कि कौन सी पोस्ट, आप सभी को पता है SSC GD या स्टाफ सिलेक्शन कमीशन डिफेंस के रूप में, पैरामिलिट्री फोर्स के रूप में केवल दो पोस्ट की ही कर रहा था, जैसे एक तो एसएससी सीपीओ और एक SSC GD. तो आज हम बात करने वाले हैं SSC GD जो एज ए कांस्टेबल यानी सिपाही के रूप में जो बच्चे भर्ती होते हैं या जवान भर्ती होते हैं उनको जो बेसिक salary होती है कौन सी फोर्स में कितनी होती है। इनमें आप सभी को पता है कि टोटल आठ फोर्सेस है, इनकी बेसिक पेमेंट में कितना फ़र्क होता है <clears throat> और एक साल बाद जब इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाने के बाद में आप सभी को पता है सभी फोर्सेस में पेमेंट अलग-अलग होता है, सभी के रिस्क अलाउंस अलग होते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि सबसे ज़्यादा पेमेंट कौन सी फोर्स में मिलता है और सबसे कम कौन सी फोर्स में मिलता है और क्यों मिलता है, उसका रीज़न क्या है कि किसी फोर्स में ज़्यादा पैसे मिलते हैं, किस में कम मिलते हैं, उसका क्या रीज़न है, कौन सी फोर्स में किस प्रकार की जो salary से संबंधित जो सुविधाएं हैं वो कौन कौन सी मिलती है। ये पूरा का वीडियो, पूरा वीडियो आपको salary साथ में एक्स्ट्रा मनी की जितनी भी फैसिलिटी है उन सभी के बारे में ये वीडियो है दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, जितने भी दोस्तों को मेडिकल या फिजिकल में अगर कोई भी प्रॉब्लम है, जिनको लगता है SSC GD या आर्मी के मेडिकल या फिजिकल में कोई प्रॉब्लम है, तो दोस्तों मेरा दूसरा YouTube channel commando physical tips के नाम से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और आपको मेरे जब चैनल ओपन करोगे वहाँ पे मिल जाएगा, यूट्यूब पे भी आप सर्च कर लेना वहाँ पर मिल जाएगा। वहाँ पर मैं आपको फिजिकल और मेडिकल से संबंधित बहुत ही शानदार टिप्स देता रहता हूँ कि आपको कोई भी मेडिकल पॉइंट है तो ज़रूर आप वहाँ से क्लियर कर पाओ। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि salary के बारे में कि कौन सी फोर्स की कितनी salary होती है। आप सभी को मैं बता दूँ, <clears throat> salary पाने के लिए सबसे पहले आपको करनी पड़ेगी मेहनत, और मेहनत करने के लिए आपके पास में एक फिक्स चॉइस भी होनी चाहिए। SSC GD के एग्जाम फाइट करने के लिए आपको सभी को पता है कि आपके पास में अब दो से तीन महीने चार महीने का समय बचा है, तो आपके पास में अच्छी गाइड होना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों <clears throat> ये बुक है, टेस्ट सीरीज भी है और फुल सीरीज भी है, यानी पूरी डिस्क्रिप्शन में भी ये बुक है और टेस्ट सीरीज भी है। तो टेस्ट सीरीज के बारे में काफ़ी बोल चुका हूँ कि ओल्ड पेपर की टेस्ट सीरीज आपके पास में होनी चाहिए। दोस्तों ये अग्रवाल पब्लिकेशन की बुक का बहुत शानदार बुक है SSC GD के लिए बेस्ट सेलर बुक हो रखी है अभी प्रेजेंट टाइम में अमेजन पे। अगर आप जाके जाके देखोगे तो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आज ही खरीद लीजिए अगर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों, क्योंकि बहुत ही शानदार बुक है। इसमें ओल्ड पेपर है चौदह पंद्रह और बीस से ऊपर प्रैक्टिस सेट है, तो और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी आपको इसके साथ में मिल जाती है। तो मतलब आपको तैयारी करने का काफ़ी कुछ मटेरियल यहाँ से मिल जाता है।
अब बात करते हैं salary की। दोस्तों मैं बता दूं बेसिक salary चाहे S S F, N I A, B S F, C R P F, C I S F, S S B और असम राइफल, इन सभी की बेसिक salary है, सभी की समान होती है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये। आप जब भी अभी प्रेजेंट टाइम में अगर आप लगते हो इन किसी भी फोर्सेस में तो आपको बेसिक पेमेंट होता है इक्कीस हज़ार सात सौ। उसके अलावा आपको मिलता है H R A. H R A तीन भागों में बांटा गया, आठ परसेंट, सोलह परसेंट और चौबीस परसेंट। यानी ग्रामीण इलाकों में आठ परसेंट, शहरी इलाकों में सोलह परसेंट और महानगरों जैसे <clears throat> Mumbai, Hyderabad, Delhi यहाँ पर चौबीस परसेंट। किसका चौबीस परसेंट? बेसिक पेमेंट का चौबीस परसेंट। इसके अलावा आपको मिलता है डीए। प्रेजेंट टाइम में अगर जैसे आप ज्वाइन करते हो तो आपको दस परसेंट से डीए आपका स्टार्ट होता है। सालाना डीए में दो बार बढ़ोतरी होती है, आप सभी को पता होगा, लेकिन कई बच्चों को नहीं पता होगा, आपको अभी तक काम नहीं पड़ा डीए से। तो साल में दो बार, कितनी बार? साल में दो बार डीए बढ़ता है, यानी जनवरी में और जुलाई में, और साल में एक बार बढ़ती है आपकी पेमेंट, जिसको बोलते हैं इंक्रीमेंट। तो दोस्तों इस प्रकार से आपकी पेमेंट बढ़ती है। अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। ट्रेनिंग के समय जब तक आपकी ट्रेनिंग होगी तो लगभग लगभग सभी फोर्सेस में आपकी पेमेंट समान होगी, ज़्यादा फर्क नहीं होगा, दो सौ चार सौ रुपये का फ़र्क हो सकता है। लेकिन हाँ, पर्सनली तौर पर बच्चों में पेमेंट का काफ़ी बड़ा बड़ा फ़र्क आ जाता है। उसका रीज़न क्या है दोस्तों? इक्कीस हज़ार सात सौ उसका जिस बच्चे को आठ परसेंट मिलेगा मिनिमम अट्ठारह सौ रुपये एच आर ए मिलता है। अगर आठ परसेंट से भी कम है तो अट्ठारह सौ रुपये मिनिमम मिलता है। अब मान के चलिए किसी बच्चे को चौबीस परसेंट एच आर ए मिलता है तो फिर उसका एच आर ए ज़्यादा हो जाता है, तो उसकी वजह से पेमेंट में काफ़ी अंतर देखने को मिलते हैं जो एक ही जॉब में होने के बावजूद। यानी अगर आप भी CRPF में, आपका दूसरा दोस्त भी CRPF में, अगर वो दिल्ली से बिलोंग करता है तो उसकी पेमेंट ज़्यादा होगी, आपकी कम होगी, उससे कम से कम दो से तीन हज़ार रुपये, यानी तीन से चार हज़ार रुपये तक का आपको फ़र्क देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से अब बात करते हैं कि ट्रेनिंग के बाद में salary का क्या क्या सिस्टम रहता है, कौन सी फोर्सेस में सबसे ज़्यादा salary मिलती है। दोस्तों जब तक आप एक साल की ट्रेनिंग करोगे तब तक आपके लगभग लगभग दो से तीन डीए लग जाएंगे। तो उसके बाद में अगर बेसिक salary हम पकड़ें तो आपकी salary सात सौ रुपये सालाना बढ़ती है पाँच साल तक। पाँच साल तक आपके इंक्रीमेंट का जो नियम होता है वो ये होता है कि हर साल आपका सात सौ रुपये इंक्रीमेंट बढ़ेगा बेसिक पेमेंट। जैसे आप इक्कीस हज़ार सात सौ से लग रहे हो तो अगले साल आपका हो जाएगा बाईस हज़ार चार सौ, उससे अगले साल आपका हो जाएगा तेईस हज़ार सौ, उससे अगले साल हो जाएगा तेईस हज़ार आठ सौ और उससे अगले साल यानी टोटल पाँच साल तक आपका सात सौ रुपये फिक्स सालाना इंक्रीमेंट बढ़ेगा। इंक्रीमेंट का मतलब सालाना जो आपकी पेमेंट में वृद्धि होती है। डीए दोस्तों अलग है, साल में दो बार डीए लगता है, कई बार तीन परसेंट, कई बार चार परसेंट बढ़ता है, लेकिन तीन से चार के बीच में बढ़ता है। यानी साल में आपकी तीन बार टोटल पेमेंट में वृद्धि होती है, लेकिन इंक्रीमेंट साल का उसमें एक ही है। तो तीन बार जो होती है वो दो बार डीए होता है। डीए में मतलब कभी तीन परसेंट भी बढ़ जाता है, कभी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा वो डीए डिसाइड होता है, कभी चार परसेंट भी बढ़ जाता है। कुल मिला के आप सात परसेंट सालाना डीए मान सकते हो। तो दोस्तों अब ट्रेनिंग के बाद में आपकी जो बेसिक पेमेंट बनती है बाईस हज़ार चार सौ आपकी हो जाती है बेसिक पेमेंट, इक्कीस हज़ार सात सौ प्लस सात सौ रुपये आपके इंक्रीमेंट के लगते हैं। पाँच साल तक सात सौ लगते हैं, उसके बाद में फिर उसका एक नियम होता है कि तीन परसेंट चार परसेंट पेमेंट का इंक्रीमेंट लगता है, लेकिन पाँच साल तक, पहले पाँच साल तक आपके सिर्फ सात सौ रुपये सालाना पेमेंट में बढ़ेंगे। तो बाईस हज़ार चार सौ आपकी बेसिक पेमेंट हो जाती है। उसके बाद में आपका एच आर ए सेम ही मिलता है जो ट्रेनिंग में मिलता है, बाद में भी सेम एच आर ए मिलता है, लेकिन डी ए आपका दस परसेंट से बढ़कर सोलह या सत्रह परसेंट हो जाता है। तो डी ए आपका सोलह या सत्रह परसेंट हो जाता है, इसका मतलब कि आपकी पेमेंट में डी ए लेवल पर मतलब दो हज़ार रुपये के आसपास बढ़ोतरी हो जाती है। अब बाद में बात आती है कि सबकी अलग-अलग पेमेंट कौन सी फोर्स में सबसे ज़्यादा पेमेंट मिलती है और क्यों। पहले मैं बता दूं सबसे कम पेमेंट मिलने का रीज़न और सबसे बड़ा पेमेंट मिलने का रीज़न क्या होता है। दोस्तों सबसे कम पेमेंट मिलने का रीज़न और बड़ा मिलने का रीज़न केवल दो ही है। जहाँ पर टिपिकल एरिया होगा या मुश्किल ड्यूटी होगी या हार्ड ड्यूटी होगी वहाँ पर पेमेंट ज़्यादा अच्छा मिलता है, और जहाँ पर नॉर्मल एरिया होगा या साधारण एरिया होगा जहाँ पर रिस्क कम होती है वहाँ पर पेमेंट कम होता है। क्यों? क्योंकि रिस्क अलाउंस का डिफरेंस होता है। हर एक फोर्स में रिस्क अलाउंस खुद फोर्स डिसाइड करती है। सेंट्रल गवर्नमेंट केवल फंड देता है, फोर्स अपने हिसाब से अलग-अलग क्राइटेरिया वाइज अलग-अलग प्रकार के फोर्स रिस्क अलाउंस डिसाइड करती है कि कश्मीर में हमारी फोर्स को इतना मिलेगा। दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड नहीं करती। जैसे मैं आपको उदाहरण के लिए बताता हूँ, बीएसएफ भी जम्मू में ड्यूटी करती है, आर्मी भी जम्मू में ड्यूटी करती है, सीआरपीएफ भी जम्मू में ड्यूटी करती है, आईटीबीपी भी जम्मू में ड्यूटी करती है, सीआईएसएफ भी जम्मू में ड्यूटी करती है। जबकि जम्मू में सबसे ज़्यादा रिस्क अलाउंस बीएसएफ को मिलता है बीस हज़ार चार सौ, उसके बाद में सीआरपीएफ में कई जगह ग्यारह हज़ार के समथिंग, कई हज़ार नौ हज़ार सात सौ मिलता है। अभी सीआईएसएफ में वहीं पे सात हज़ार चार सौ मिलता है। तो मतलब अलग-अलग एक ही जगह ड्यूटी करने पर भी रिस्क अलाउंस अलग-अलग होते हैं। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है दोस्तों कि बीएसएफ के लिए बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के रूप में जम्मू काफ़ी डिफिकल्ट एरिया। क्यों? क्योंकि वहाँ से भारत पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है और हमेशा वहाँ गोलाबारी चलती रहती है, यानी हार्ड ड्यूटी है, इसलिए बीएसएफ का वहाँ पर पेमेंट ज़्यादा है। सी I S C R P F और सी I S F की देखा जाए तो जम्मू काफ़ी शांत इलाका है, अंदर मिलिटेंसी कम है और C I S F airport duty करती है तो वहाँ पर बहुत कम रिस्क है, इसलिए ये फ़र्क होता है। अब बता दूं दोस्तों, तो जिस फोर्स के लिए रिस्क कम होती है उसका पेमेंट हमेशा रिस्क अलाउंस के रूप में कम होता है। तो दोस्तों मैं बता दूं, एसएसबी सबसे कम मतलब रिस्क अलाउंस वाले एरिया में रहती है एसएसबी, उसके बाद में सीआईएसएफ कम रिस्क अलाउंस वाले एरिया में रहती है, फिर आईटीबीपी, फिर उसके बाद में असम राइफल और फिर बीएसएफ और फिर सीआरपीएफ। यानी सबसे ज़्यादा रिस्क अलाउंस किसको मिलता है? सीआरपीएफ। क्यों मिलता है? क्योंकि सीआरपीएफ की ज़्यादातर ड्यूटी नक्सलाइट एरिया या जम्मू कश्मीर में मिलिटेंसी एरिया में ही ड्यूटी करती है। साथ में इलेक्शन ड्यूटी भी सीआरपीएफ सबसे ज़्यादा करती है, तो इलेक्शन ड्यूटी में भी अलग फंड मिलता है, अलग से पैसे मिलता है और एक्स्ट्रा पैसे मिलता है। तो मैं बता दूं, पैसे के मामले में सीआरपीएफ सबसे ऊपर रहती है, मतलब सबसे ज़्यादा पेमेंट अगर किसी को मिलता है इन फोर्सेस में तो सबसे ज़्यादा मिलता है सीआरपीएफ के जवानों को। उसका रीज़न, ज़्यादातर ड्यूटी सीआरपीएफ की कश्मीर, जम्मू या छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, यहाँ पर नक्सलाइट एरिया है या कोबरा में, तो कोबरा का भी रिस्क अलाउंस आपको पता है समथिंग बीस हज़ार के आसपास कोबरा में एक्स्ट्रा मनी मिलता है। और भी CRPF छत्तीसगढ़ में जितनी भी बटालियन है उन सब में सत्रह हज़ार तीन सौ के आसपास मनी मिलता है। श्रीनगर में जितने भी, कश्मीर में जितने भी बटालियन है CRPF की, उन सब में सत्रह हज़ार प्लस रिस्क अलाउंस है। अब बाकी बात करें बीएसएफ की, तो बीएसएफ की जैसे जम्मू क्षेत्र में या पाकिस्तान से लगे जिन क्षेत्र में ड्यूटी करते हैं जवान, उनकी रिस्क अलाउंस ज़्यादा मिलता है। उसके बाद में अगर बात करें CISF की, तो आप सभी को पता है CISF, उसके बाद में असम राइफल को मिलता है ज़्यादा रिस्क अलाउंस। उसका रीज़न है कि असम राइफल ऑफ ड्यूटी करती है आर्मी के साथ में, तो उसकी कुछ बटालियन नहीं, बत्तीस तैंतीस बटालियन ऐसी है जो आर्मी के साथ में अटैचमेंट ड्यूटी करती है, ऑपरेशनल ड्यूटी, तो उनको वहाँ पर रिस्क अलाउंस मिलता है। उसके बाद में अगर बात करें CISF की, आप सभी को पता है CISF एयरपोर्ट ड्यूटी करती है, औद्योगिक एरिया में ड्यूटी करती है, वहाँ पर रिस्क कम होती है, तो इसलिए उनको रिस्क अलाउंस कम मिलता है, बहुत ही कम मिलता है बाकी फोर्सेस के बजाय। एसएसबी को भी रिस्क अलाउंस कम मिलता है, उसका रीज़न है कि भारत नेपाल बॉर्डर पर ड्यूटी करती है, जहाँ पर काफ़ी शांति है, शांत वातावरण है, वहाँ पर कोई ज़्यादा रिस्क नहीं है, इसलिए उनको भी रिस्क अलाउंस कम मिलता है। लेकिन इलेक्शन ड्यूटी के दौरान इन सभी फोर्सेस को रिस्क अलाउंस, सॉरी, जो इलेक्शन मनी है वो बराबर मिलता है, सभी को सेम मिलता है। तो दोस्तों एसएसबी और nia की बात करें तो उनको भी रिस्क अलाउंस कम मिलता है, लेकिन उनका टीपीटी मतलब ट्रांसपोर्ट अलाउंस के रूप में काफ़ी पैसे मिल जाते हैं, क्योंकि वो बार बार इधर से उधर, इधर से उधर उनका भ्रमण चलता रहता है, इसलिए एक सिटी से दूसरी सिटी जाने के लिए या ट्रांसपोर्ट के रूप में उनको सिटी का अलाउंस या बाहर की ड्यूटी में मिल जाता है। लेकिन सबसे टॉप पर अगर माना जाए पेमेंट पे ssc gd के द्वारा जितने भी फोर्सेस हैं, इनमें सबसे ज़्यादा पैसे कौन सी फोर्स में मिलते हैं, CRPF में, उसके बाद में बीएसएफ में, फिर बाद में आप असम राइफल या आईटीबीपी, एसएसबी और CISF, इस प्रकार से बोल सकते हो। या CISF SSB में समान सा मिलता है, आईटीबीपी में भी समान सा मिलता है। कुछ एरिया आईटीबीपी की भी काफ़ी टिपिकल जगह में है, जहाँ हिमालय की पहाड़ियों पर है, तो वहाँ पर इसका अलाउंस अच्छा मिलता है। तो दोस्तों इस प्रकार से इन सभी फोर्सेस में salary बनती है। salary बेसिक बात ट्रेनिंग के बाद में salary में काफ़ी अंतर आ जाते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।